बलकेश्वर क्षेत्र के ब्लॉक संख्या सैंतीस व अड़तीस में काफी लंबे समय से बदहाल पड़े आदर्श पार्क का अब कायाकल्प होने जा रहा है। पार्क में सौंदर्यीकरण के कार्य के साथ बच्चों के लिए झूलों की व्यवस्था एवं रात्रि में लाइट की व्यवस्था की जा रही है। इन कार्यों का श्री गणेश स्थानीय लोगों के साथ क्षेत्रीय पार्षद मुरारी लाल गोयल ने नारियल फोड़कर किया।
विकास के मामले में ताजनगरी का बलकेश्वर क्षेत्र हमेशा से ही विवादों में रहा है। लोगों का आरोप रहा है कि यहाँ पर विकास कार्य के नाम पर महज लीपा पोती होती रही है, लेकिन वार्ड इक्यानवे बलकेश्वर क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी मुरारी लाल गोयल के जीतने के बाद से क्षेत्र का अब कायाकल्प होता हुआ नजर आ रहा है। लोगों को न तो कोई शिकायत करनी पड़ रही है और न ही विकास कार्यों के लिए किसी से गुहार लगानी पड़ रही है। स्थानीय पार्षद मुरारी लाल गोयल खुद के क्षेत्र में जाकर जनता की समस्याओं को सुनते हैं और क्षेत्र की समस्याओं को नगर निगम के संबंधित अधिकारियों तक पहुंचाते हैं। बीते तीन महीने के कार्यकाल में स्थानीय पार्षद मुरारी लाल गोयल के द्वारा सफाई व्यवस्था से लेकर सड़कों के निर्माण और पार्कों के जीर्णोद्धार कराए जा रहे हैं।
बलकेश्वर आगरा शहर का सबसे बड़ा धार्मिक क्षेत्र है, जहाँ दूर दूर से भक्त बाबा बलकेश्वर नाथ की पूजा करने आते हैं, शनिदेव भगवान की पूजा करने, साईं देव भगवान की पूजा करने, मतलब जगह जगह आपको धार्मिक स्थान दर्शन करने के लिए प्राप्त होंगे। ऐसे ही बलकेश्वर क्षेत्र में आज हम ब्लॉक सैंतीस अड़तीस के पार्क का जीर्णोद्धार के लिए, इसके निर्माण के लिए आज इसका शुभारंभ किया है। नारियल फोड़कर शुभारंभ हुआ है, पुष्प अर्पित करके शुभारंभ हुआ है, मिष्ठान वितरण करके शुभारंभ हुआ है।
इसी कड़ी में गुरुवार को बलकेश्वर क्षेत्र के ब्लॉक संख्या सैंतीस अड़तीस में काफी लंबे समय से बदहाल पड़े आदर्श पार्क का कायाकल्प होने जा रहा है। स्थानीय पार्षद मुरारी लाल गोयल के प्रयासों से अब इस पार्क का नए सिरे से जीर्णोद्धार किया जा रहा है। पार्क में सौंदर्यकरण के कार्य के साथ बच्चों के लिए झूलों की व्यवस्था एवं रात्रि में लाइट व्यवस्था की जा रही है, जिसके कार्य का श्री गणेश स्थानीय लोगों के साथ क्षेत्रीय पार्षद ने नारियल फोड़कर किया।
ये हमारा आदर्श पार्क है। इस पार्क को जब शुरू में जब कभी निर्माण हुआ था तो बड़ी इच्छाओं से सभी बड़े लोगों ने इसका जो नाम है आदर्श पार्क रखा था। लेकिन बीच में जैसा हमारे भाई साहब गोयल साहब ने बताया कि इस क्षेत्र की, इस पार्क की अनदेखी हुई, जिसकी वजह से ये जर्जर हालत में आ गया और सभी निर्माण कार्य जो थे वो रुके हुए थे। लेकिन अभी मुझे लगता है शायद दो महीने, तीन महीने हुए भाई साहब को इस क्षेत्र से निर्वाचित हुए और इन्होंने शुरू से, पहले दिन से या तो पता नहीं इन्होंने कुछ कसम ली है या कोई प्रण लिया है और ये पहले दिन से इस क्षेत्र के विकास के लिए ऐसे लगे हुए हैं कि जैसे ये इनका अपना घर है, जैसे इनका अपना निवास है।
हाँ जी, बहुत टाइम से ये बहुत जीर्ण अवस्था में था। कई विधायक आए, कई चले गए, लेकिन किसी ने भी इस तरफ ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब चलो गोयल साहब आए हैं तो इन्होंने मतलब हमारी मजबूर समझा ये पोजीशन को कि इसका तो ये करवा रहे हैं, हमें बहुत अच्छा लग रहा है।
मैं कहती हूँ कि हमारा पार्क अच्छा बने ताकि बच्चे खेल लें और हम भी रात को घूमें। हम सियाने हैं, बुज़ुर्ग हैं, हमें गिरने का डर लगता है, लाइटां भी लग।
पार्क के जीर्णोद्धार को लेकर स्थानीय लोगों में खुशी की लहर है। स्थानीय लोगों का कहना है कि स्थानीय पार्षद के प्रयासों से लंबे समय के बाद अब इस पार्क की शक्ल बदलने जा रही है। पार्क का कायाकल्प होने जा रहा है। सी न्यूज़ के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।